सबसे पहले आपको लिया चलते लखना उजापन मुखे मंत्र योगी आदितनाथ क्या कुछ कह रहे हैं आपको सुनवाते है प्रेस कॉंफरेंस में आप सबका मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब जान रहे हैं जैसे प्रदेश अध्यक्सी ने भी बताया है कि लोगतंद्र के महापरवका संखनाथ पहले ही हो चुका है साथ चर्णों में पुरे देश के अंदर लोगसभा की 543 सीटों के लिए चुनाव संपन्न होना है 19 अप्रेल को पहले चर्ण के 21 राज्यों के 102 लोगसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं और जो रुजहान पुरे देश से मिलना है वह रुजहान इस बात की और पुरे देश के ध्यान को अकरशित करता है क्याम जन्ता के मन में एक ही भाव है वह उत्तर हो दक्षिन हो पूरब हो पस्यम हो और फिर एक बार मोधी सरकार प्रधान मंत्री मोधी जी ने तस वर्स में देश के अंदर जिसकी तस्वीर को बदली है आम जन्की तक्दिर को बदलने के लिए जो एक सकारात्मक पहल किये हैं उसके प्रधी जन्ता का सकारात्मक रुख भारतिय जन्ता पार्टी के पक्स में बिना भेदभाव के समाज के हर तप्के का पूरा समर्थन और आसरिवाद भारतिय जन्ता पार्टी को प्राप्त हो रहा है दितिये चर्ण के चुनाव 26 अप्रेल को होने जा रहा है और दितिये चर्ण में 13 राज्यों की 89 सीट्स पे चुनाव होने हैं जिसमें अभी सूरत की एक सीट पर भारती जन्ता पाल्टी के प्रत्यासी निर्विरोध भी एक सीट पर अभी हो चुके हैं चुनाव इस बात क्यों ध्याना करसित कर रहा है कि संभातो पहला चुनाव देश का होगा यह ठारवी लोग सभा का चुनाव है और अब तक के पहला चुनाव होगा जिसके पेड़नाम के बारे में पुरा देश आस्वस्त है आश्वस्तिक अभाव इस दिश से क्योंकि मोदी जी ने पिसले दस वर्स में देश के अंदर politics of performance पर ध्यान दे करके पुरी जवाब देई के साथ हरे एक मोर्चे पर सरवांगिन विकास के जिन लक्सियों को प्राप्त करने के सामें प्रयास प्रारंब किये हैं आज देश उसका लाप प्राप्त कर रहा है यह हरे एक छेत्र में बैस्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा का 140 करोड भारतियों के संबान का मामला हो भारत की सुरक्सा को सुदर्ड करने का हो भारत की आंतरिक सुरक्सा आतंगबाद नकसलबाद की समस्या को समाधान की लक्सितक ले जाने का हो या फिर देश के अंदर वर्ड ग्लास इंफ्रस्टेक्चर उपलब्द करवाने का हाईवे, रेलवे, मेट्रो, एक्स्प्रेस्वेज, IIT, IIM, वर्ड ग्लास इंव्नस्टीज, वन डिस्टिक, वन मेडिकल कॉलेज, हर घर नल की योजना, ये तभी कार्य है, पुरी देश के अंदर, टिपल आईटी, एन आईटी, ये एक लंबी सिरंखला है इनकी, जो प्रदानमंत्री, मोदी जी के निस्त्रित्व में, भारत ने पहली बार, गॉर्मेंट, पर्फॉर्मेंस के आधार पर भी कारे कर सकती है, और उस आधार पर जनता, जनारदन के बीच में जा सकती है, ये पहली बार देखने को प्राप्त हुआ है, देश के अंदर, गरीब कल्यानकारी योजनाओं का लाप भी, बिना भेधवाओं के, 140 करोड लोगों को प्राप्त हो सकता हो, ये अब ये देश पहली बार देख रहा है, 80 करोड गरीबों को 4 वर्से लगातार, रासन की सुविधा का लाप फिरी में उप्लब्द होना, 60 करोड लोगों को देश के अंदर, 5 लाग रुपे की स्वास्ते पीमा का कबर प्राप्त हो जाना, 50 करोड लोगों को जंदन एकाउंट खोल करके, सरकार की धंदासी उन सभी लोगों तक सीधे बीवीटी के मात्यम से उप्लब्द करवाने का कारे हो, 12 करोड किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी का लाब हो, या फिर 12 करोड घरों में सोचाले बनाने का काम हो, 10 करोड घरों में उच्जला योजना के रुस्वी केस्स के सिलिंडर उप्लब्द करवाने के कारे हो, 4 करोड गरीबों के लिए मकान बनाने के कारे हो, या धाई करोड गरीबों को एक-एक बिजली के फ्री में कनेक्शन उपलब्द करवाने के कार्य हो पहली बार वास्तों में देखा है लोगों ने कि योजना का लाग बिना भेद भाव के हर तबके को कैसे प्राप्त हो सकता है जो नारा मोदी जीने 2014 में दिया था सबका साथ और सबका विकास का वा जमिनी धरातल पर कैसे हकीकत में बदला है यह भी पुरा देश देख रहा है और हर तबके की मन में इन सभी योजनाओं को लेकर के भारी उत्सा है मैं तो पूर यह है कि जह हम लोग सभाद चुनाओं लड़ रहे हैं तो लोग सभाद चुनाओं के दोरान एक तरफ भारती जन्ता पार्टी ने अपना संकल पत्र जारी किया था संकल पत्र की एक पत्रती के साथ पिछली वार मैं भी आपके बीच में यहाँ पे आया था बारतिय जंता पार्टी ने पहले चंड के मद्दान के पहले अपना संकल पत्र जंता जनारतन के सामने प्रस्तुत कर दिया था कॉंग्रेस ने भी अपना घोशना पत्र जारी किया है इंडी गड़वंदन के अलग-अलग दल भी अपने अपने गोशना पत्र जारी किये हैं मित्रों इंडी गड़वंदन और खासतोर पर कॉंग्रेस और उनके सयोगी तलों की जो गोशना पत्र है गोशना पत्र के विभिन प्रावधानों के खतरना किरादों की तरफ ही ध्याना करसित करने के लिए आज हम सब जनता जनार्दन का ध्याना करसित करना चाहते हैं जनता जनार्दन करहां और खास तोर पर इन बुद्दों को ले करके एक तरफ परने सब्सक्तर के दसक में सद्कालिन प्रभानमंत्री स्रिमती इंद्रा गांदी जी ने देश को गरीबी हटाओ का नारा देया था पर आधरित क्यों नहीं बन पाया था क्यों इनकी उसनाए टिकेंचूस की थी चेहरा देख करके उसनाओ का लाद देने का कारे क्यों और खास तोर पर अब दादी के देगये नारे को पोते के द्वारा किस प्रकार से तोता रटंत की जा रही है कि हम एक जटके में गरीबी कैसे अटाएंगे इसका अगर आपको पोँनकी गोष्णा पत्र में देखना हो तो यह खतरना गिराना भी है और हास्यास्त पत्थ है वो कह रहे हैं कि हम संपत्ती लोगों की संपत्ती का सर्वे करवाएंगे और संपत्ती सर्वे करके फिर वो संपत्ती को अपनी अमसार फिर उसका बंदर मांट करेंगे यानि पहले देश के संसाधनों पर रूट पार्ट याद करिए UPA सरकार के तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग्जी ने अपने एक अई वाशन में इस बाद का उले किया था कि देश के संसादनों पर पहला दिकार मुसल्मानों का